X limited just declare a dividend of rupees fourteen per share. तो ये क्या हो गया हमारा, ये हमारा डी ज़ीरो हो गया। Mister B is planning to purchase the share of X limited anticipating increase in growth rate from eight percent to nine percent. जो मिस्टर बी है वो सोच रहा है ना कि मुझे शेयर खरीद लेना चाहिए। इसका ऐसा सोचने के पीछे वजह ये है कि इसको लगता है कि जो ग्रोथ रेट है अभी की वो एट परसेंट है, वो एट परसेंट से नाइन परसेंट होने वाली है, यानी ग्रोथ रेट एट परसेंट से कितने हो जाएगी, नाइन परसेंट हो जाएगी। और ये जो नाइन परसेंट की जो ग्रोथ रेट है ये तीन साल तक कंटिन्यू रहेगी। He also expects the market price of this share to be three sixty after three years. ये कह रहा है कि ये सोच रहा है कि जो तीन साल के बाद जो मार्केट प्राइस होने वाली है ना वो तीन सौ साठ रुपये होने वाली है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये तीन साल के बाद शेयर बेचने वाला है। तो ये उसकी एक्सपेक्टेड प्राइस है तीन साल की, यानी ये क्या हुआ एम पी थ्री, यानी तीसरे साल के एंड की प्राइस ये बता रहा है, है ना। You are required to determine, अपने को क्या निकालना है, the maximum amount mister B should pay for shares if he requires a rate of return of thirteen percent per annum. कह रहा है कि आपको वो मैक्सिमम अमाउंट निकालना है जो मिस्टर बी पे करने के लिए तैयार होगा अगर जो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है वो कितना है, थर्टीन परसेंट। देखो जो थ्योरेटिकल मार्केट प्राइस होती है ना वही मैक्सिमम प्राइस होती है, जो थ्योरेटिकल मार्केट प्राइस होती है वो मैक्सिमम प्राइस होती है, ठीक है। तो हम सिंपल सा निकाल देते हैं। तो देखो ईयर इनफ्लो और present value factor at the rate thirteen percent, क्यों? क्योंकि इसको रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना चाहिए, थर्टीन परसेंट का चाहिए, है ना। तो पहले साल का आ, पहले साल का डिविडेंड क्या होगा, ये तीन साल तक शेयर रखेगा अपने पास, उसके बाद बेच देगा, तो पहले साल का डिविडेंड क्या होगा। देखो ये कह रहा है ना कि चौदह रुपये का डिविडेंड ऑलरेडी पे हो चुका है, यानी चौदह रुपये का जो डिविडेंड है वो डी जीरो है। उसके बाद ये कह रहा है कि अगले तीन आने वाले तीन साल तक नौ परसेंट का ग्रोथ रेट मेंटेन रहेगा, यानी पहला साल जो इसको डिविडेंड मिलेगा वो फोर्टीन प्लस नाइन परसेंट होना चाहिए, है ना। तो फोर्टीन प्लस नाइन परसेंट कितना हुआ, फिफ्टीन पॉइंट ट्वेंटी सिक्स। फिर सेकंड ईयर का dividend fifteen point twenty six plus nine percent equal to sixteen point sixty three. फिर सिक्सटीन पॉइंट सिक्सटी थ्री में नाइन परसेंट और प्लस कर दो तो तीसरे साल का डिविडेंड मिल जाएगा। उसके बाद ये तीन साल का डिविडेंड तो इसको मिलेगा ही मिलेगा। उसके बाद तीसरे साल के एंड में जब ये बेचेगा तो इसको शेयर की कीमत कितने मिलेगी, तीन सौ साठ रुपये मिलने वाली है। यानी टोटल इनफ्लो हमने यहाँ पे लिख दिए। देखो जो भी कोई भी अगर इन्वेस्टमेंट होती है ना उसमें दो तरीके के इनफ्लो होते हैं। पहला इनफ्लो होता है जब आपको डिविडेंड या इंटरेस्ट मिलता है जो कि एनुअली आपको मिलता है। दूसरे तरीके का इनफ्लो तब होता है जब आप उस इन्वेस्टमेंट को बेचते हो। तो ये फर्स्ट टाइप का इनफ्लो हो गया और ये सेकंड टाइप का इनफ्लो हो गया। इसको हमने डिस्काउंट कर दिया प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से तो हमारी पीवी आ गई, सब पीवी को प्लस कर दिया तो हमारा ईयर जीरो पे हमारा ईयर जीरो पे जो थ्योरेटिकल मार्केट प्राइस आ रही है, यानी जो मैक्सिमम प्राइस हो रही है जो मिस्टर बी को पे करना चाहिए शेयर को खरीदने के लिए, वो कितना करना चाहिए, two eighty eight point five seven का पे करना चाहिए।
सेकेंड पार्ट में कह रहा है the maximum price Mister B will be willing to pay for share if he is of the opinion that nine percent growth can be maintain infinitely and required thirteen percent rate of return per annum. अब सेकंड पॉइंट में ये कह रहा है कि ऐसा मान लो कि जो मिस्टर बी है वो उसको तीन साल में शेयर बेचना नहीं है, उसको शेयर हमेशा के लिए फॉर एवर के लिए खरीद करके रखना है, और जो नाइन परसेंट की जो ग्रोथ रेट है वो तीन साल के लिए मेंटेन नहीं करी जा रही है, बल्कि इनफाइनाइटली के लिए मेंटेन करी जा सकती है, यानी ग्रोथ रेट है वो कांस्टेंट है फॉर एवर के लिए, और जो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है वही अपना तेरह परसेंट ही है। तब बताओ, अब देखो जब भी हमारा जो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न होता है वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है और इनफाइनाइट पीरियड के लिए कांस्टेंट होता है। तो उस केस में हम शेयर की जो थ्योरेटिकल मार्केट प्राइस होती है कैसे निकालते हैं, सिंपल फॉर्मूला लगा करके निकाल देते हैं। तो हमने यहाँ पे सिंपल सा फॉर्मूला लगाया, फॉर्मूले में डी जीरो फोर्टीन रखा, ग्रोथ नाइन परसेंट की रखी, required rate of return thirteen percent का रखा, तो हमारा जो थ्योरेटिकल मार्केट प्राइस आया वो क्या आ गया, three eighty one point five zero का हमारा थ्योरेटिकल मार्केट प्राइस निकल कर आ गया। सो सिंपल। अब थर्ड पार्ट में देखते हैं। थर्ड पार्ट में हमसे कह रहा है the price of the share at the end of the three years. हमें तीन साल के एंड में शेयर की प्राइस निकालनी है अगर जो ग्रोथ रेट है वो नाइन परसेंट की अचीव हो जाती है और सारे कंडीशन जो कि सेकंड में है वो सेम ही है। सेकंड में कौन कौन सा कंडीशन है, सेकंड में कंडीशन है कि नाइन परसेंट की ग्रोथ रेट इनफाइनाइट पीरियड तक मेंटेन करी जा सकती है और जो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है वो थर्टीन परसेंट का है। तो हमें क्या शेयर की प्राइस कब की बतानी है, देखो जो सेकंड पॉइंट था ना इसमें शेयर की प्राइस हमें ईयर ज़ीरो पे बतानी थी, और जो थर्ड पॉइंट है इसमें हमें शेयर की प्राइस कब बतानी है, ईयर थ्री पे, यानी हमें इसमें एम पी ज़ीरो निकालना था और इसमें हम एम पी थ्री निकालेंगे, सिंपल, और कुछ है नहीं। तो एम पी थ्री निकाल लो, सब कुछ आपने रख दिया। डी थ्री चाहिए आपको, अब अगर आप एम पी थ्री निकालोगे तो आपको डी थ्री चाहिए होगा, तो डी थ्री कहाँ से लोगे, देखो डी थ्री यहीं से ले लोगे, ये रहा अपना डी थ्री, डी थ्री रख दिया, सब कुछ सेम है, तो अपना आंसर क्या आ गया, अपना आंसर आ गया four ninety four point zero four का अपना आ गया एम पी थ्री।